नमस्कार, आपका स्वागत है। भगवान श्री कृष्ण ने गीता उपदेश में ऐसे मनुष्यों के बारे में बताया है जो उन्हें अत्यंत ही प्रिय है। ऐसे मनुष्य पर भगवान श्री कृष्ण की कृपा सदैव बनी रहती है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण साक्षात परब्रह्म है। इस समस्त संसार के कण कण में उन्हीं का वास है। उन्हीं से इस ब्रह्मांड की उत्पत्ति होती है और उन्हीं में इसका अंत भी होता है। भगवान श्री कृष्ण ने द्वापर युग में इस समस्त संसार को भगवत गीता का ज्ञान दिया था, जो मनुष्य के कल्याण के लिए सर्वोत्तम है। भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कर्म का सिद्धांत बताया है कि किस प्रकार कर्म करके व्यक्ति परम पद की प्राप्ति कर सकता है। भगवत गीता संसार का सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे मनुष्य के लक्षणों के बारे में। अगर किसी व्यक्ति के अंदर ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं तो वह भगवान केशव को सबसे अधिक प्रिय होता है। अगर आपके भी अंदर ऐसे लक्षण दिखाई दे तो कमेंट करके अवश्य बताएं। साथ ही वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि आप ऐसी ही आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देख सके। सबसे पहला लक्षण, दूसरों के दुखों पर न हंसना। श्री कृष्ण कहते हैं, जो मनुष्य दूसरों को कष्ट में देखकर दूसरों का बुरा होने पर कभी आनंदित नहीं होता, वह मुझे सबसे अधिक प्रिय है। जो मनुष्य दूसरों को कष्ट में देखकर अथवा दूसरों का नुकसान हो जाने पर मन ही मन खुश होने लगता है अथवा दूसरों का अहित हो जाने पर आनंदित हो जाता है, वह नीच होता है। दूसरा लक्षण, द्वेष न करना। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, ऐसा ही व्यक्ति मुझे सबसे अधिक प्रिय है जो दूसरों का द्वेष नहीं करता, अर्थात जो मनुष्य दूसरों की परिस्थिति देखकर उनका तिरस्कार नहीं करता, दूसरों का रंग रूप देखकर उनका अपमान नहीं करता, वही पुरुष सर्वोत्तम है। ऐसे मनुष्य भगवान केशव को अति प्रिय है। जो मनुष्य दूसरों की कमजोरी देखकर उनकी निंदा करता है, वह कभी उन्नति नहीं कर सकता। तीसरा लक्षण, शोक से रहित। श्री कृष्ण कहते हैं, जो मनुष्य दुर्लभ वस्तु को पाने की इच्छा नहीं रखता और नाशवान वस्तुओं के विषय में शोक नहीं करता, वही मेरे सच्चे स्वरूप को जानता है। अतः ऐसा मनुष्य श्री कृष्ण को प्रिय है जो सांसारिक मोह में फंसकर कभी शोक नहीं करता, क्योंकि जिसने भी केशव को अपनाया है उसे किस बात का शोक, उसे तो परमानंद की प्राप्ति होती है। चौथा लक्षण, कामना न करना। श्री कृष्ण कहते हैं, जो मनुष्य सांसारिक भोग विलास की वस्तुओं की कामना नहीं करता, उसके पास जो भी है उसी से संतुष्ट रहता है और कभी लालच नहीं करता अथवा किसी चीज को पाने के लिए कोई बुरे काम नहीं करता, वह मनुष्य सर्वोत्तम है और वही मेरा प्रिय भी है। पांचवा लक्षण, त्याग करने वाला। जो मनुष्य दूसरों को सुख देने के लिए अपने सुखों का त्याग कर देता है, दूसरों के हित के लिए अपने हित की बलि चढ़ा देता है, अर्थात जो परोपकारी है वह भगवान श्री कृष्ण को सबसे अधिक प्रिय है। मनुष्य को अपने सामर्थ्य के अनुसार दूसरों को दान करते रहना चाहिए, दान से ही पुण्य मिलता है। तो दोस्तों, ये थे वह पांच लक्षण। अगर किसी व्यक्ति में ये पांच लक्षण दिखाई दे तो वह भगवान श्री कृष्ण का सबसे प्रिय मनुष्य है। अगर आपके अंदर ऐसे लक्षण है तो कमेंट में अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।